देखिए आपका क्वेश्चन कह रहा है लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखेंगे इसमें लुप्त संख्या कहाँ ज्ञात करना है, तो इस कॉर्नर पे ज्ञात करना है। कहाँ पे? यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है, वहीं पे हमें संख्या भरनी है। जब दोस्तों यहाँ पे संख्याएं हमें भरनी होती है तो हम इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए या तो पहले हमें क्या पता करना होता है कि यहाँ पे भरा गया संख्या और यहाँ पे भरा गया संख्या, यानी कि इन दोनों से मिलके, किससे, इन दोनों से, इन दोनों से मिलके ये आठ जो है किस प्रकार से बना है। उसी प्रकार से दो सौ सोलह और चौंसठ, दो सौ सोलह और चौंसठ से मिलके एक सौ पच्चीस किस प्रकार से बना है। उसी प्रकार से आप क्या करेंगे, सात सौ उनतीस, ये सात सौ उनतीस और तीन सौ तैंतालीस से मिलके हमें यहाँ पे भरना है प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पे। ठीक है, तो देखिए दोस्तों इसको सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, इसमें भी आपको संख्याएं देखनी होती हैं कि संख्याएं वर्ग है या घन है। तो देखेंगे आप ये संख्याएं सारे के सारे जितने भी दिख रही हैं घन दिख रही हैं, क्योंकि सत्ताईस किसी का वर्ग नहीं है, सत्ताईस तीन का क्या है, क्यूब है, यानी कि घन है। और एक किसका घन है, एक स्वयं का, एक का घन क्या होता है, एक ही होता है। एक का कितना बार एक में गुणा करेंगे तो एक ही आएगा। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे तो तीन और एक, तीन और एक का मिलके क्या होता है, तीन और एक चार होता है, तीन और एक क्या होता है, चार। और चार का आधा कर लेंगे, चार का आधा कर लेंगे यानी कि बटा दो, यानी कि दो, चार का आधा कितना होता है, दो। और ये आपका दो का क्यूब है आठ, यानी कि इन दोनों का जोड़ के आधा कर लेना है। दो सौ सोलह किसका है दोस्तों, तो छः का, छः छः के छत्तीस, छः के दो सौ सोलह, दो सौ सोलह किसका घन है, छः का। और चौंसठ किसका है, चार का। तो छः और चार दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दस, और दस का आधा कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच। और ये आपका पाँच का क्या कर दे रहा है, क्या कर दे रहा है, घन कर दे रहा है, यानी कि पाँच पचे पच्चीस, पच्चे एक सौ पच्चीस। अभी मैं इसका दूसरा भी तरीका आपको बता रहा हूं। अब देखेंगे दोस्तों ये आपका सात सौ उनतीस किसका घन है, तो नौ इक्यासी नौ सात सौ उनतीस होता है, नौ का ये घन है। और तीन सौ तैंतालीस किसका है, तो सात सत्ते उनचास सत्ते तीन सौ तैंतालीस, ये सात का है। तो इन दोनों को जोड़ेंगे, नौ सात सोलह, नौ सात कितना होगा, सोलह, सोलह का आधा करेंगे, यहाँ पे आधा कर देंगे, सोलह का आधा कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। और आठ का क्यूब कर देंगे, आठ का क्यूब कितना होगा, आठ ही चाहिए चौंसठ, चौंसठ होते पाँच सौ बारह, कितना हो जाएगा, पाँच सौ बारह। तो यहाँ पे जो संख्याएं भरी जाएगी वो क्या होगी, पाँच सौ बारह। तो पाँच सौ बारह ऑप्शन में किसमें मिल रहा है, ऑप्शन नंबर तीसरे में मिल रहा है पाँच सौ बारह, जो कि आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चन आए तो आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा तरीका बता रहा हूं दोस्तों, आसान तरीका, ये देखिए ये तो रहा थोड़ा सा लंबा तरीका। तो आपको दूसरा तरीका क्या देखना है, इस प्रकार से चलना है। देखिए एक, ये एक का घन है, ये किसका घन है, ये दो का, ये किसका घन है, तीन का, यानी कि एक दो तीन चला है। ये आपका किसका है, चार का, चार का घन है ना, चार चौको सोलह चौको चौसठ। ये आपका एक सौ पच्चीस किसका है, पाँच का, ये किसका है, छः का। तो ये कैसे चला है, चार पाँच छः चला है ना, चार पाँच छः। ये आप देखेंगे किसका है, तीन सौ तैंतालीस, सात का। यहाँ पे क्या होना चाहिए, आठ। यहाँ पे किसका है, नौ। तो आठ का क्यूब क्या हो जाएगा, आठ का क्यूब यहाँ पे जब भरेंगे तो पाँच सौ बारह, क्या हो जाएगा, पाँच सौ बारह, जो कि ऑप्शन नंबर तीसरे में है, ये आपका राइट हो जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चन आए तो आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं बेहद ही आसान तरीके से सेकेंडों में। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये भी क्वेश्चन आप समझ गए होंगे।